हेलो स्टूडेंट्स, आज हम संवेगात्मक विकास वाले चैप्टर में हमारे जो उत्तर बाल्यावस्था के जो संवेग शेष रह गए थे उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। जो संवेग शेष रह गए उनमें है ईर्ष्या। इस अवस्था के बालक भी ईर्ष्या, बिल्कुल जैसे पूर्व बाल्यावस्था के बच्चों में ईर्ष्या होती है, उसी तरह से ईर्ष्या का भाव इन इस अवस्था के बालकों में भी होता है। ईर्ष्या तब उत्पन्न होती है जब ये बालक ये सोचते हैं कि किसी दूसरे को वो मिल रहा है जो मुझे प्राप्त नहीं हो रहा है। ईर्ष्या की शुरुआत सामान्यतः घर से आरंभ होती है और अक्सर अपने भाई बहनों के साथ होती है, क्योंकि जब उनके कोई छोटे भाई बहन होते हैं और उनके ऊपर ध्यान ज़्यादा केंद्रित किया जाता है तो इस अवस्था के बालकों को भी ईर्ष्या होती है। बिल्कुल जैसे पूर्व बाल्यावस्था में हो रही थी वैसे ही होती है और कभी-कभी तो वो तीव्र भी हो जाती है। अगर अभिभावकों ने आ, उनको महसूस होता है कि अभिभावक उनके साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार कर रहे हैं, दूसरे बालक को ज़्यादा मिल रहा है, ज़्यादा ध्यान मिल रहा है, ज़्यादा स्नेह मिल रहा है, तो उनमें उस बाल अपने भाई बहन के प्रति ईर्ष्या की भावना और प्रबल हो जाती है। इसी संदर्भ में मुझे याद आ जाती है, एक बार टीवी के ऊपर एक आ, मैंने नाटक देखा था। उसके अंदर क्या था कि उसमें छोटे भाई बहन से नहीं था, खूब सारे बच्चे थे एक परिवार के अंदर, पाँच छः बच्चे थे और उनका एक बड़ा भाई था। वो बड़ा भाई वो जो था वो दसवीं में बोर्ड की परीक्षा दे रहा था। और बेटा ये बहुत आ, आ, शायद आ, बहुत पुरानी समय की लिखी हुई कहानी थी, तो जिसमें बोर्ड की परीक्षा देना बहुत महत्वपूर्ण होता था। और वो बड़ा भाई जो था वैसे तो पढ़ने में फिसड्डी था, लेकिन सारा टाइम किताब लेके बैठा रहता था। तो पूरे परिवार वाले उसकी सेवा में जुटे रहते थे, उसके लिए सारी व्यवस्था करना, भोजन की व्यवस्था करना, उसके पढ़ने में कोई डिस्टर्ब मत करो। तो ये जो छोटे भाई बहन होते हैं उनको उस भाई से बड़ी ईर्ष्या होती है। अब वो बड़े भाई को, छोटा होता है भाई बहन, तो ईर्ष्या जब जिस पे होती है तो हम उस पर आक्रमण भी कर देते हैं, उसको चोट पहुंचाने की कोशिश भी कर लेते हैं। लेकिन यहाँ तो ये बड़ा भाई है, तो वो ईर्ष्या का प्रदर्शन कैसे करें? तो उन्होंने क्या किया, उस उन्होंने भाई बहनों ने उसके बड़े भाई का नाम निकाला कुंवर साहब, क्योंकि कुंवर हमारे यहाँ स्पेशल लोगों को बोला जाता है कुंवर साहब, तो वो कुंवर साहब उसको बोलते थे। और एक दिन उन बच्चों ने तरीका निकाला कि एक गेंद ली और उसके ऊपर लिख दिया कुंवर साहब, और उस गेंद को ठोक ठोक के, खूब ठोकर मार मार के, खूब ठोकर मार मार कर खेल खेल कर, और वो करें लो कुंवर साहब ये गए, लो कुंवर साहब वो गए। तो ईर्ष्या का प्रदर्शन, मतलब ईर्ष्या इस अवस्था तक इतनी तीव्र आ जाती है, वो या तो प्रत्यक्ष, लेकिन इस अवस्था में बच्चे अपनी ईर्ष्या को प्रत्यक्ष प्रकट ना करके परोक्ष रूप में उसको प्रकट करते हैं।
ईर्ष्यालु प्रवृत्ति, अगर ये ईर्ष्यालु प्रवृत्ति हो गई बालक की, अगर उसको सही ढंग से टैकल नहीं किया तो बालक इस ईर्ष्यालु प्रवृत्ति के साथ ही स्कूल जाएगा और स्कूल में भी फिर वो ईर्ष्यालु हो जाएगा। स्कूल में किससे ईर्ष्या करेगा? जो साथी, जो सहपाठी लोकप्रिय हैं, सब लोग उनको पसंद करते हैं, पढ़ाई में आगे हैं, खेल में आगे हैं, टीचर उन पे ज़्यादा बात करती है, टीचर उन पे ज़्यादा ध्यान देती है, बात करती हैं, पढ़ाती हैं तो उन्हीं की तरफ देखती है, तो उनके प्रति बालकों में ईर्ष्या का भाव रहता है। और ये कैसे करते हैं अपनी ईर्ष्या का प्रदर्शन? ये ईर्ष्या का प्रदर्शन झगड़ा करने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाते, या चुगलखोरी करेंगे, देखते हैं अच्छा टीचर का इस, वो है तो पता चला उसकी जाके कोई शिकायत कर दी, या घर में भाई बहन कोई है जिससे उसको ईर्ष्या होती है तो उसकी जाकर माँ से शिकायत कर दी, देखो आज इसने तो गलत काम किया, हंसी उड़ाकर उसकी, जैसे मैंने अभी आपको बताया वो बच्चे जो है अपने बड़े भाई की हंसी उड़ाते थे, चिढ़ाकर, सताकर, मारना पीटना, हम्म, टीका टिप्पणी करके, ये इस तरह से अपनी ईर्ष्या को प्रकट करते हैं। और इसके अलावा वो व्यक्ति की उपेक्षा भी कर सकते हैं। आ, तो ये उप, आ, ये तरीके हैं, उपेक्षा करके भी उसे बात नहीं करेंगे, उसको इग्नोर करेंगे, तो ये तरीका परोक्ष तरीका होता है ईर्ष्या को प्रकट करने का। बाल्यावस्था में जैसे जैसे आयु बढ़ती है उसमें अभिव्यक्ति के परोक्ष तरीके बढ़ते जाते हैं, क्योंकि उनको पता चलता है प्रत्यक्ष तरीके जो होते हैं ये समाज में स्वीकृत नहीं हैं। अपने भाई बहन को मारेगा पीटेगा तो माँ पिटाई, माँ पिताजी पिटाई करेंगे। स्कूल में अगर वो उस जो बच्चा लोकप्रिय है उसके अगेंस्ट में कुछ कार्य करेगा तो टीचर की नज़रों में और गिर जाएगा। तो वो सीधे सीधे तरीके से अपनी ईर्ष्या प्रकट ना करके परोक्ष तरीके से ईर्ष्या का प्रदर्शन करने लगते हैं। अगला संवेग है बच्चों क्रोध। बालकों में क्रोध की प्रवृत्ति, हर आयु के बालक को क्रोध आता है, मनुष्य को सभी को क्रोध आता है। क्रोध एक मूल भाव है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। लेकिन क्रोध जो होता है शायद इस अवस्था में पूर्व बाल्यावस्था से अधिक होता है। क्यों? क्योंकि क्रोध को उकसाने वाली, प्रेरित करने वाले कारक इस अवस्था में ज़्यादा होते हैं बालकों के लिए। क्यों? जैसे उदाहरण के लिए बच्चे जो हैं आ, उनकी स्वतंत्र होने की इच्छा रहती है और वो स्वतंत्र बनने की के चेष्टा में अधिकांशतः असफल हो जाते हैं। छोटे बच्चे स्वतंत्र होने की चेष्टा नहीं करते हैं तो वो असफल भी कम होते हैं। ये बच्चे असफल ज़्यादा होते हैं, असफलता उनके अंदर क्रोध उत्पन्न करती है। उनकी कोई भी कार्य चल रहा हो, उसमें बाधा उत्पन्न हो जाए तो ये बच्चे बहुत अधिक क्रोधित हो जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा डोरेमोन का ही फिर मैं आपको उदाहरण दूँगी क्योंकि आपके आपकी आयु वर्ग में बड़ा प्रचलित वो रहा है। तो बच्चे जैसे वो खेलने के लिए पार्क में जा रहे हैं और उनका पार्क में खेलना किसी कारण से या खेल के मैदान पे बड़े वो आ गए हैं खेलने वाले लोग और उनको खेलने के लिए नहीं मिल रहा है तो बच्चे क्रोधित हो जाते हैं। तो मतलब उनका जो कार्य हो रहा है उसमें बाधा उत्पन्न होने पर वो क्रोधित हो जाते हैं। इसके अलावा उनको आ, मचल कर ये सॉरी अब ये इनको इस बात से भी बहुत क्रोध आता है कोई उनकी लगातार उनकी बुराई करता रहे उनकी आलोचना करे आ, कैसे चल रहे हो तुम्हारे पढ़ाई में अच्छा नंबर नहीं आते देखने में कैसा लग रहा है किसी भी प्रकार की आलोचना उनको बर्दाश्त नहीं होती। इस अवस्था के बच्चे जाते हैं स्कूल में बिल्कुल माँ सुबह साफ़ सुथरा भेजती है लौट कर आएँगे तो बिल्कुल चीकट कपड़े लेकर आएँगे लड़कों में विशेष रूप से देखा जाता है। तो माँ ने आलोचना की, देख तेरी बहन के तो कपड़े साफ़ है, तेरे कपड़े तो ये आलोचना उनको बर्दाश्त नहीं होती है। तो आलोचना बर्दाश्त नहीं है उन्हें। उन्हें हीन महसूस करवाना कि तुम दूसरे की तुलना में तुच्छ हो, कम हो, ये भी उनको बर्दाश्त नहीं होता। इससे भी उनको बहुत तेज गुस्सा आता है। और लंबे लंबे उपदेश देना इन्हें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता कि माँ वगैरह बैठकर लंबे लंबे उपदेश मत दें, ये मत करो, ये ऐसे मत करो, इंटरनेट पे इतनी देर मत बैठो, ऐसे लेट के मत पढ़ो। ये लंबे लंबे जो उपदेश होते हैं ये भी इन लोगों को क्रुद्ध कर देते हैं। गैसल और एमएस नामक जो मनोवैज्ञानिक है उन्होंने बताया कि उत्तर बाल्यावस्था में जो संवेग होते हैं उसमें सबसे तीव्र संवेग जो होता है वो क्रोध का ही होता है। अब इस अवस्था के बच्चे अपने क्रोध की अभिव्यक्ति कैसे करते हैं कि आ, ये बच्चे जो होते हैं ये अपनी नकारात्मक प्रवृत्ति के द्वारा उनको कोई काम कहो बट बेटा ये काम कर लो, नहीं करेंगे। माँ ने कहा ये काम ऐसे कर देना, नहीं करेंगे। माँ कहेगी गेट बंद कर जाना तो गेट ज़रूर खुला छोड़ के जाएँगे। कुछ भी करने को बोलो तो उनकी एक नकारात्मक जवाब भी होगा और प्रवृत्ति भी होती है। तो ये इस तरह से अपना क्रोध को आ, वो कर देते हैं। फिर इसके अलावा बात करना छोड़ देंगे बिल्कुल, जिसको कहते हैं ना अपन लोग कुट्टी हो गए, बचपन में कहते थे, एक दूसरे से कट्टा हो गए।
और आप अब जो होता है आजकल जो प्रचलित हो गया है, जैसे पेरेंट्स वगैरह होते हैं, कहते हैं कि बात करना बिल्कुल छोड़ देते हैं, अपने कमरे में चले गए, दूर रहे, माँ कुछ माँ ना परिवार वालों से बात कर रहे हैं ना दोस्तों से बात कर रहे हैं, तो अपने क्रोध को इस तरह से भी वो अभिव्यक्त कर सकते हैं। झगड़ालूपन इनका बढ़ सकता है क्रोध की वजह से, ये अपना झगड़ा क्रोध के माध्यम से, क्रोध जो है झगड़े के माध्यम से भी व्यक्त कर सकते हैं। फिर ये छोटी-छोटी बातों को बड़ी तूल देने लग जाते हैं और छोटी-छोटी बातों पर दूसरों से उलझने लग जाएंगे, क्योंकि उनके अंदर क्रोध इतना अधिक हो रहा है तो वो कर देते हैं। ये देखा गया है कि भाई बहनों से झगड़ा करने की प्रवृत्ति दसवें और बारहवें वर्ष में इनकी पराकाष्ठ पे चरम पर होती है और इसके बाद सहोदर मतलब भाई बहनों से लड़ाई झगड़ा इनका दस बारह अवस्था में कुश्ती लड़ना, एक दूसरे को मारना, नोचना, ये सब बड़ा कॉमन सा होता है, लेकिन इसके बाद धीरे धीरे घट जाता है। लेकिन बच्चों आवश्यक नहीं है कि सभी वो करें, परिवार में कैसा उनकी रेयरिंग है, आपस में प्रेम होगा तो ये चीज़ें कम होती है। और इनका जो क्रोध करने का तरीका जो होता है ये थोड़ा सा भिन्न क्यों होता जा रहा है, अपने क्रोध को ये दबाकर परोक्ष रूप में क्यों व्यक्त करते हैं? क्योंकि जो डायरेक्ट जैसे जैसे आयु बढ़ती जाती है ये मारना पीटना कम कर देते हैं, शारीरिक ढंग से अपने क्रोध की अभिव्यक्ति कम करते जाते हैं, मौखिक रूप से उसकी अभिव्यक्ति बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि एक तो इनके ऊपर सामाजिक दबाव होता है, इस अवस्था के बच्चे समझने लग जाते हैं। सामाजिक दबाव परिवार का होता है, माता पिता अभिभावक उनको लगातार बोलते हैं इस तरह से आपको व्यवहार नहीं करना है, इस तरह से बिहेव नहीं करना है, प्यार से भी समझाते हैं, डांट भी सकते हैं, सज़ा भी दे सकते हैं। अब आ, इसी तरह से आ, स्कूल के अंदर वो जाते हैं या अपने साथी समूह के अंदर जाते हैं तो उनको पता चल जाता है कि मैं इस तरह का व्यवहार करूंगा तो मेरे साथी, मेरे बहुत सारे दोस्त नहीं बन पाएंगे। और इनको इस वक्त बहुत सारे दोस्त चाहिए होते हैं, इनको पूरी टीम चाहिए होती है और ये टीम का सदस्य बन के रहना चाहते हैं। तो टीम का सदस्य बनने के लिए इनको अपने क्रोध पे नियंत्रण करना पड़ता है और वो इसको सीख लेते हैं। दूसरी बात क्या है कि एक इस अवस्था की एक अच्छी बात यह है कि इनमें क्रोध उत्पन्न तो ज़्यादा होता है, लेकिन इस अवस्था के बच्चे स्पोर्ट्स, खेल इत्यादि में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं और ये खूब शारीरिक बल वाले खेल खेलते हैं। दौड़ना, भागना, क्रिकेट खेलना, लगातार दौड़ने भागने वाले ये कार्य करते हैं। इसकी वजह से इनकी जो क्रोध संवेग की वजह से जो ऊर्जा उत्पन्न हुई है उसका निष्कासन हो जाता है, वो बाहर निकल जाती है और बच्चे शांत हो जाते हैं। तो उनमें क्रोध भी उत्पन्न होता है लेकिन शारीरिक क्रिया की वजह से उसका आउटलेट भी हो जाता है, इसलिए भी इनकी अभिव्यक्ति में अब परिवर्तन आ जाता है। तो बच्चों यहाँ पर हमारे उत्तर बाल्यावस्था के संवेग जो है वो पूर्ण हो गए। अगली कक्षा में हम किशोरावस्था के दौरान संवेगों में क्या परिवर्तन आते हैं, क्या-क्या विशेषताएं होती है किशोरावस्था के संवेगों की, उसके विषय में हम अध्ययन करेंगे।